हे गाईज विलकम टू सक्सस दिलिप में दिलिप कुमार स्वागत हैप का इस वीडियो में तो दोस्तों एक बहुत बड़ी डिपार्टमेंट की तरफ से आप सभी कैंडिडेट के लिए नई वेकिंसी रिलिज की गई है टाटा मोटर्स की तरफ से रिक्रूटमेंट निकाली गई है और बहुत अच्छी खासी पोस्ट है यार टोटल 1100 से भी ज्यादा पोस्ट पर वेकिंसी रिलिज की गई है जो की ओल इंडिया के मेल और फिमेल सभी कैंडिडेट अप्लाइ कर सकते हैं तैडिस मेंसी बपाश्चोडी बहुत सारे ट्रेड एलिजबल हैं ब्रांच अप्लाइ कर सकते हैं अलग-अलग फेज पर रिक्रूटमेंट रिलिज की गई है टोटल चार नौटिफिकेसंस के बारे में बताने वाला हूँ कैसे फॉर्म बरनी है क्या अलिजबिटी कंडिशन होगी किस तरह की ये जॉब है सेलरी कितनी मिलती है अलिजबिटी कंडिश और ब्रांच जरूर कमेंट करके बताना फिलाल जितने भी सारे ट्रेड का आप्सन आपको यहां पे नज़र आ रहा है वो सारे ट्रेड आईटी है के स्टूडेंट अप्लाइक कर सकते हैं तो that is massive opportunity बंपर भरती निकाली गई है मौका मत छोड़ना चले स्टार्ट करते हैं detail wise बात करने के लिए वीडियो को शुरू करते हैं इससे पहले वीडियो को आप एक लाइक जरूर कर दीजेगा चले आगे बढ़ते हैं तो guys यह official website है इसी के जरीए अलग-अलग face पर recruitment निकाली गई है सबसे पहले निकाली गई है जो कि हम बात करने वाले हैं JTA trainee Tata Motors में उस दो जगा निकाली गई है एक आपका है ITI student के लिए है एक आपका है diploma student के लिए दो जगा निकाली गई है वो apprenticeship की लिए आपको मिल जागी यह भी apprenticeship की है और एक ITI student के लिए release की गई है वो भी आपका apprenticeship के लिए निकाली गई है जो कि हम इसमें discuss करने वाले हैं सबसे पहले मॉप करते हैं JTA की vacancies को उसके बाद देखेंगे company trainee में JTA में जो recruitment है first of all याद रखना कि इसमें 200 vacancies है कितनी post है 200 post क्या रहेगा आपका trainee की post होगा designation भी आपका trainee होगा employee trainee आप trainee new कहीं जाओगे और requestation ये आप new में रहोगे CDC में कुछ वे उगरा provide नहीं की जाती है CDC आपको नहीं mention होगी job trainee apprenticeship बट ये है आपका trainee की recruitment है ध्यान रखना इस तरह से categories में आपको divide किया जाता है इसकी online form भरने की जो last year है 31 October 2023 आपकी होने वाली है skills देखो आपके पास technical skills में होनी चाहिए CDC बात ITI होनी चाहिए अगर आपने किसी भी department से NSE यानि की apprenticeship कर रखा है तो भी आप apply कर सकते हैं यानि की trend pass करके जो apprenticeship करते हैं वो भी apply कर सकते हैं या फिर आपका simple ITI pass out होना पेहत जरूरी है अब trade कौन-कौन सा चलेगा trade देखो mechanic diesel, fitter, motor mechanic, wireman, welder, machinist, turner, instrument mechanic, penter, electrician and other mechanical trade अब other mechanical से related आपका अगर कोई trade आता है जिसे turner का option यहाँ पर देखी दिया गया है electronic mechanic एक आता है तो भी candidate यहाँ पर apply कर सकता है उसके बाद ITI pass out year तो यह mention जरूरी है क्योंकि ITI जो passing year है आपका 2021 या फिर 2022 आपका होना चाहिए मैं भी यहाँ पर 2023 तो होना ही चाहिए बट इनको क्या पता लेकिन जितने भी ITI student हैं अगर आप 2023 में pass out हैं तो आप बिल्कुल apply कर सकते हैं मैं कभी नहीं बोलूँगा कि apply करो लेकिन apply आप कर सकते हैं experience बिल्कुल phrasalizable है 18 से 23 साल age limit है all mark seat and certificate जो mandatory है वज़न देखो 50 किलो होगा BMI 25 रहने वाला है जो कि आपका रहता ही है duration यह जो job की duration है guys एक साल की होती है जैसे मारती सुजुकी में CW की निकलती है न बिल्कुल इसी तरह आप यह मान लो यहां पर भी stephen मिलने वाली है जो attendance के तोर पे आपकी carry होगी canteen की आपको 50 रुपय कटेगा ट्रांसपोर्ट का 200 कटेगा यह आप देख सकते हैं बिल्कुल free of cost from film कर सकते हैं तो 2023 में भी अगर आप pass out हैं तो आप जरूर apply करें और working location जो होगा वो आपका एहमदाबाद में होगा अगर आप apply करना चाहते हैं simply इस base पर यहां पर link पर click करके आप apply कर सकते हैं इसकी ध्यान देना 31 October 2023 तक last date है apply करने के लिए तो यह रही vacancy JTA trainee की Tata Motors सानंद में जो कि हमदाबाद में है अब चलते हैं next वाला तो next है आपका company trainee की यह भी आपका हमदाबाद में ही job लगेगा याद रखना बट यह भी vacancy एक company trainee की है वो आपका था यहां पर trainee की यहां पर भी same vacancy है 200 रहेगी इसकी भी last date है 31 October तक apply करने क यह भी job trainee की vacancy है यहां पर भी ITK student apply कर सकते हैं बट यहां एक चीज़ धियान रखना वो candidate बिल्कुल सिर्फ Fraser के लिए था लेकिन यह जो vacancy है यहां पर Fraser और experience दोनों के लिए vacancy है आप देख सकते हैं यहां पर Fraser यह Fraser candidate के लिए जो ITI pass out है और यह दूसरा है company trainee company trainee मतलब जो ITI apprenticeship यह फिर एक साल का उसके पास experience है तो यह candidate experience वालों के लिए है एक post अब experience कितना होगा मातर एक साल अगर आप एक साल का experience लिए हैं तो आगर आप इसमें apply करोगी तो आपकी salary increasement होगी बस वही होगा salary इसमें देखो इसमें क्या मिलेगा कि आपको total payment 12,050 रुपे मिलेगी जो अभी candidate Fraser join करोगे Tata Motors में इसमें 12,050 रुपे मिलेगी और इसमें जो salary मिलेगी उसको आपको 13,000 मिलेगी यहने कि 1000 बढ़ा के सिर्फ दे आएगी और ज्यादा अंतर कुछ भी नहीं है आप इसमें भी चाहें तो यहां perform करके apply कर सकते हैं दो notification है दोनों अलग अलग है कोई भ जॉब की वेकेंसी है एक साल की जॉब होगी और अभी जो मैं आपको बताने वाला हूँ यह एक apprenticeship है जो की लखनाव डिवीजन से रिलीज की गई है चलिए अब इसको भी डिसकस करते हैं बट इसमें वेकेंसी ज्यादा है 500 वेकेंसी निकाली गई है तो idea वालों के लिए सो बहुत ही कम student को बाहर निकालती है टाटा मोटर्स एक ऐसा department है अगर आप में capability है आप बढ़ियां वाँ पे दिखाते हैं तो आराम से आपको job training के base पे job मिल सकती है इसकी भी जो last date है 31 सक्टूबर तक apply करने की date है यहाँ पर आपके पास 10th pass या फिर IT होनी चाहिए यानि कि अगर आप यहाँ पे सिर्फ 10th pass भी किये हुए ना फिर भी आप apply कर सकते हैं बट IT होना compulsory है यह चीज़ का ध्यान रहे देखो apprenticeship की vacancy है तो इसमें age ज्यादा होती 18 से 25 साल के canad apply कर सकते हैं academic qualification 10th pass होनी चाहिए CBSE IC या फिर state board 60% marks के साथ अगर आपने 12 pass भी कर रखी है तो भ 10 pass प्लस 12 pass होनी ही चाहिए याद रखना अधरवाई जो 4 कैसे candidate के सभी candidate के लिए 12 pass जरूरी नहीं है जो कोपा ट्रेड है या फिर पासा ट्रेड है उसके लिए आपका 12 pass होना बहुत जरूरी है अगर आपने 12 pass नहीं कर रखी है आपने IT कर रखी है तो IT की कौन से trade apply कर सकते ह for any idea in India यानि कोई साभी trade है आपका तो आप बिलकुल इसमें apply कर सकते हैं बट सिर्फ कोपा वालों के लिए 12 pass होना बहुत जरूरी है सारी trade का नाम यहां पर mention है आप ट्रेड पढ़ सकते हैं बहुत लंबा लंबा trade यानि कि बहुत सारी trade का option आपको मिलेगा बहुत सारा trade है अराम से apply कर सकते हैं और इसमें जो stepन मिलेगी apprenticeship वालों के लिए 12,245 रुपए आपको stepन मिलेगी और इसकी जो screen पावतरा 90 दिन के विदर company की chain परिया totally complete कर दी जाएगा apprenticeship के बाद यहाँ पर एक certificate मिलता है और chain पर करिया आपका जो profile screen interviews के base पे and आपकी जो scrutiny जो आप form apply करोगे उसी के base पे आपकी की जाएगे ने required base पे रखो सीधी सी बात है ओके तो यह सारी details है guys कैसे apply करना इसकी भी form यहाँ पर आप देख सकते हैं यह form है आप यहाँ पर विजिट करके apply कर सकते हैं तो यह तीनो यह जो vacancy है 200 पहले मेंने 900 vacancies को discuss किया अब यह vacancy है 200 यह टोटल हो गया 1100 डिपलोमा apprenticeship की recruitment है अब इसमें यह भी 31 October तक लास डिट है apply करने के लिए technical तो डिपलोमा engineering apply कर सकता है ब्रांच कौन सा चलेगा चले हम एक बर ब्रांच को discuss कर लेते हैं automobile, mechanical, electrical, electronics and mechatronics तो यह लगभग 5 trade वालों को मौका मिला है जो भी candidate यह पांचो ट्रेड से आप ब्रांच में डिपलोमा कर रखी है आप apply कर सकते हैं यहाँ पर mention कि यह आई टिया पास आउट यह डिपलोमा पास आउट यह धियार रखना 10 पास होनी चाहिए 2017 से 19 के बीच में अगर आपने पास आउट कर रखा है या फिर डिपलोमा पासिंग यह जो चलेगा 2020 से लेकर 2023 तक डिपलोमा समझो 2020 और 2023 के बीच में अपना डिपलोमा कर रखी है with 60% marks के साथ आप apply कर सकते हैं कोई backlog नहीं होनी चाहिए और यह बहुत जरूरी information है कि आपका backlog यहाँ पर यह नहीं होना चाहिए बिल्कुल फ्रेसर है 18 से 23 साल है all marksit certificate आपका लगेगा age जो आपका minimum आपका वजन 50 किलो होगा other detail बात करें तो इसमें step 1 आपको 12,500 रुपे मिलेगी जिसमें से canteen education deduction होगा 50 रुपे और transport का deduction होगा इसमें 200 रुपे और other opportunity अगर आप देखना चाहते हैं जैसे qualification pass out करते हैं जो भी candidate अगर आपने qualified eligible candidate will be enrolled into full time BITEC after apprenticeship competitions per month during यानि कि जो भी candidate है apprenticeship के हुए हैं जैसे diploma करोगे salary आपको यहीं सुनने में मजाएगा यार जो BITEC के candidate है या फिर डिप्लोमा करके जैसे apprenticeship करते हैं अगर BITEC के रूप में आप joining apprenticeship करते हैं तीन साल की होगी duration यानि कि directly आपको डिप्लोमा करके निकाल नहीं दिया जागा तीन साल तक आपको रखेगी department as a BITEC के तोर पे फिर आपको देखो first year second year third year first year में 18,000 मिलेगी second year में 22,000 और third year में 24,000 तो यह बहुत अच्छी बात है BITEC candidate के लिए यहाँ पर आपको मुका दी जा रही है तो यह मुका मत छोड़ना डिप्लोमा वालों के लिए यही opportunity बढ़ जाती है यह सुविधा idea student को नहीं मिलती है यह सुविधा only food डिप्लोमा candidate के लिए मिलाता है और BITEC candidate के लिए तो बहुत अच्छी बात है जो भी candidate eligible है जाओ जाकर apply करो यहाँ पर आप क्लिक करके apply कर सकते इस website का link आपको discussion मिल लेगी जिस भी हरमिट में apply करना चाहते हैं कर सकते हैं कुछ doubt होता है तो अब बेज़र comment करके आप मुझे बता सकते हैं hopefully video इस पर लगी हो like, share and subscribe जरूर करके जाना चले मिलने नेक्स वीडियो में दद्दगले जहिंद